हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम अपने तीन टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं venturi metre के बारे में, pitot tube meter and rotameter. तो ये हमारे pharmaceutical engineering की फर्स्ट जो यूनिट है उसका फर्स्ट चैप्टर है, उसी के ये कुछ टॉपिक हैं। तो वैसे तो हमारी यूनिट थर्ड तक complete है, तो यूनिट फोर्थ को हम स्टार्ट करेंगे। तो ये कुछ टॉपिक हमारे छूट गए थे, तो आज हम इसको Cover करेंगे। तो आप बाकी जो भी आपको वीडियोस देखनी हो, बाकी को सब्जेक्ट की या इसकी आगे की वीडियोस, तो आप जाके चैनल के अंदर जाइए, प्लेलिस्ट में जाके आपको सब्जेक्ट वाइज सारी वीडियोस मिल जाएंगी, तो आप जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो venturi metre, pitot meter और rotameter, इन तीनों का जो मेन काम हमारा ये था कि ये क्या कर रहे थे, रेट ऑफ फ्लो को पता लगा रहे थे। रेट ऑफ फ्लो क्या कि हमने flow of fluid हमारा चैप्टर का नेम है, तो flow of fluid के अनुसार क्या है कि कोई भी एक पाइप है जैसे, तो इस पाइप के अंदर क्या है, हमारा जो लिक्विड है वो फ्लो हो रहा है, लिक्विड फ्लो हो रहा है या एयर या फिर गैस फ्लो हो रही है। तो बड़ी बड़ी कंपनियां या इंडस्ट्री वगैरह में क्या होता है कि वहाँ पे हमको गैस की ज़रूरत होती है या फिर कहीं पे लिक्विड की ज़रूरत होती है, तो वो पाइप के थ्रू फ्लो करते हैं। लेकिन वहाँ पे हमको मेंटेन करने की ज़रूरत होती है कि जो इनकी स्पीड है, यानी कि जिस स्पीड के साथ ये फ्लो हो रहे हैं, या इसको इस वेलोसिटी भी हम बोलते हैं, तो वेलोसिटी स्पीड के साथ जिस स्पीड और वेलोसिटी से फ्लो हो रहे हैं वो हमको मेंटेन करने की ज़रूरत होती है, ना ये ज़्यादा ज़्यादा हो ना ये हमारी कम हो। तो इसको मेंटेन तो हम तब करेंगे जब हमको ये पता होगा कि ये कितनी है। तो इस चीज़ को मीजर हम करेंगे, पता करेंगे इन तीनों की मदद से। Orifice meter भी इसी के लिए था। तो हम इन तीनों की हेल्प से क्या करेंगे, स्पीड, वेलोसिटी, या हम बोल सकते हैं rate of flow of liquid या फ्लूइड, जो हमारा फ्लूइड बह रहा है उसका रेट ऑफ फ्लो कितने रेट से स्पीड से बह रहा है उसको हम इनके द्वारा कैलकुलेट करते हैं। तो ये तीनों का एक ही सेम ही काम है। और जो हमारा प्रिंसिपल है, जो venturi metre और pitot tube मीटर, इन दोनों का प्रिंसिपल हमारा सेम है और इनका प्रिंसिपल इस चीज़ पे बेस है बर्नौली थ्योरम पे। तो बर्नौली थ्योरम यहाँ पे ये काम आती है कि जब हमारा ये रेट ऑफ फ्लो जो हमारा फ्लो कर रहा है ना, उसके दौरान जब भी यहाँ पे कुछ भी कॉन्ट्रेक्शन होगी, जैसे कोई भी मान लीजिए बड़ी जगह है, यहाँ पे अगर हम इसको छोटा कर दें तो जब छोटी होगी तो यहाँ पे आप ये चीज़ समझिए कि इनका जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। ऐसा क्यों होता है, आप एग्जाम्पल समझिए कि आप अपने पाइप के द्वारा, जो आपका पाइप है इससे आप क्या करें, खेतों में पानी दे रहे हैं या कहीं पे। अब अगर आप पाइप को ऐसे दबा देते हैं, हम पिंच करते हैं, कभी कभी करते हैं, हर किसी ने किया होगा, तो आप देखते हैं कि जो हमारी स्पीड है ना, जो क्या हो जाती है, बहुत तेज़ हो जाती है। हमारा पानी बहुत तेज़ स्पीड ऐसे करके, मतलब स्पीड से अगर यहाँ पे नॉर्मल गिर रहा होगा तो अगर हम इसको पिंच कर देंगे, दबा देंगे, तो हमारा ये इतनी दूर जाके गिरने लगेगा। तो इससे क्या होता है, उसकी जो स्पीड है ना वो इंक्रीज हो गई। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि स्पीड मतलब वेलोसिटी। तो यहाँ पे ये है कि जब भी हम उसको जो साइज है जहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होगा, इससे क्या होगा, उसकी जो वेलोसिटी है ना वो इंक्रीज हो जाएगी। और वेलोसिटी इंक्रीज होने की वजह से उसके प्रेशर हेड में भी कुछ चेंजेस आते हैं। और प्रेशर हेड यानी कि प्रेशर को हम किससे मेजर करते थे, अपने मैनोमीटर से। तो प्रेशर को मेजर करने के लिए हमने क्या लगा रखा है, यहाँ पे मैनोमीटर का यूज कर रखा है। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं, हमने बेसिक प्रिंसिपल समझ लिया है जो हमारा इन दोनों में काम आने वाला है। तो पहले हम देखते हैं अपना venturi metre के बारे में।
तो पहली बात तो इसकी यही है कि ये हमारा फ्लो ऑफ लिक्विड को मेजर करने में काम आता है। प्रिंसिपल इसका बर्नौली थ्योरम पे बेस है जो मैंने बताया आपको। कंस्ट्रक्शन इसका ये कुछ इस तरह से होता है कि आप ये समझिए एक नॉर्मल हमारा पाइप है, ये हमारा नॉर्मल एक पाइप है, इसको बीच में हमने क्या किया, चिपका दिया यहाँ पे, मतलब कहते हैं कंस्ट्रक्ट कर दिया। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, दो टेपर्ड सेक्शन होते हैं। टेपर्ड सेक्शन यहाँ पे आए, इसका मतलब होता है कि ये कहीं पे मतलब अटैच हो सके, ठीक है फ्रेंड। तो ये हमारा क्या होता है, टेपर्ड सेक्शन होते हैं जो हमारे पाइपलाइन में इंसर्ट होते हैं, और ये हमारे दोनों तरफ जैसे चौड़े हैं मतलब अपने फिक्स साइज में, लेकिन यहाँ बीच में कंस्ट्रक्ट कर दिया गया है, मतलब इसके को पतला कर दिया गया है। और जो इस वाला, इसको हम बोल देते हैं अप स्ट्रीम, यहाँ से हमारा जो वाटर फ्लो होगा ना, वो यहाँ से फ्लो होगा हमारा फ्लूइड, और ये हमारा डाउन स्ट्रीम है, यहाँ से हमारा निकल जाएगा। अभी मैं इसको दिखा दूंगा कैसे होता है ये। यहाँ पे अब यहाँ पे हमारा क्या है, वाइड है, आप देख सकते हैं इतना चौड़ा, यहाँ पे जाके इतना कंस्ट्रक्ट हो गया, पतला हो गया। तो कुछ ना कुछ प्रेशर जो है हमारा चेंज होता है। उस प्रेशर को मेजर करने के लिए यहाँ पे हमारा लगा हुआ है मैनोमीटर। तो मैनोमीटर का एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे इसका है। तो यहाँ से हम ईजिली यहाँ से मेजर कर सकते हैं, वो हमारे मैनोमीटर में आ जाएगा कितना, ठीक है फ्रेंड। ये हमारा इनलेट सेक्शन होता है, एक आउटलेट सेक्शन होता है, और ये हमारे दोनों होते हैं टेपर्ड सेक्शन। तो जो हमारा एक चीज और याद रखनी, जो हमारा अपस्ट्रीम का जो टेपर्ड सेक्शन है वो हमारा छोटा होता है डाउन स्ट्रीम के टेपर्ड सेक्शन के मुकाबले। तो ये हमारी सिंपल इसकी क्या है, कंस्ट्रक्शन है। अब हम समझते हैं इसकी वर्किंग, कि एक्चुअल में इसका वर्किंग काम करता कैसे है। तो उसके लिए आप ये सिंपल समझिए कि ये हमारा क्या है, एक पाइप है, ठीक है। तो पाइप है हमारा, तो यहाँ से हमारा क्या है, लिक्विड फ्लो हो रहा है इस तरफ से, इस डायरेक्शन से आप समझिए, और यहाँ पे वापस निकल जाता है। अब हमको क्या करना होता है कि जब हम venturimeter लगाते हैं ना, तो जैसे हम इसके बीच में लगा देंगे, यहाँ पे हमारा जो लिक्विड है वो फ्लो हो रहा है, तो हम इसके बीच में लगाएंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो आप बनते हुए देखिए कि जैसे हमारा एक पाइप का सेक्शन ये है, फिर हमने क्या किया, यहाँ venturimeter लगा दिया, तो ये हमारा जैसे देखिए venturimeter लग गया, उसके बाद ये यहाँ कंस्ट्रिक्ट हो गया, फिर ये यहाँ वाइड हो गया, थोड़ा लॉन्ग होता है, और हमारा ये थोड़ा टेढ़ा बन गया फ्रेंड्स, एडजस्ट कर लेना। तो ये हमारा क्या हो गया, venturimeter. इस तरह से होता है ये हमारा venturimeter. यहाँ से हमारा इनलेट होगा और यहाँ से हमारा एग्जिट होगा। ये हमारा अप स्ट्रीम है, ये हमारा क्या है, डाउन स्ट्रीम है, और ये हमारा क्या है, कंस्ट्रक्ट होगा। अब यहाँ पे वर्किंग ये कहती है कि जब हमारा लिक्विड यहाँ से फ्लो हो रहा है, कोई भी फ्लूइड है, लिक्विड नहीं गैस भी हो सकती है, तो जो हमारा यहाँ से फ्लूइड है वो फ्लो होगा, तो यहाँ पे तो एरिया ज़्यादा है, तो यहाँ तो नॉर्मल थोड़ा सा फ़र्क होता है पाइप और इस केस में, इसलिए हम इसको निगलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारा नॉर्मल ये क्या है, एंटर कर गया, जितनी जितनी इसकी स्पीड थी उतनी स्पीड पे नॉर्मल एंटर कर गया। उसके बाद जैसे ही यहाँ पे ये कंस्ट्रक्ट होगा छोटा, तो वही मैंने बताया पाइप को अगर हम पतला कर देते तो स्पीड तेज हो जाती है ना, पहले अगर यहाँ पे गिर रहा होता तो आगे गिरने लगता है। वही यहाँ पे होगा कि जब हम इसको यहाँ पतला कर देंगे तो जो हमारा ये है ये इसकी है जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड, वेलोसिटी इंक्रीज होने की वजह से यहाँ पे जो हमारा प्रेशर डिफरेंस है वो थोड़ा सा चेंज होता है। यानी कि अगर मान लीजिए हम प्रेशर डिफरेंस को, प्रेशर हेड को डेल्टा एच लिख रहे हैं, आप ये भी समझिए, तो ये हमारा क्या है, प्रेशर डिफरेंस, और इसको हम मेजर किससे करेंगे, मैनोमीटर से। तो इसको तो हमें कोई टेंशन लेनी नहीं है, हमने सिंपल क्या कर दिया, डेल्टा एच प्रेशर डिफरेंस, जिसको हम मैनोमीटर से कैलकुलेट कर लेंगे इजीली। अब हमारा वेलोसिटी फ्लो यहाँ पे कितना हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। फिर यहाँ से अगेन जाएगा तो यहाँ पे फिर नॉर्मल आ जाएगा, और नॉर्मल कंडीशन में होके जितनी हमारे यहाँ पे स्पीड थी उतनी हमारे यहाँ पे स्पीड हो जाएगी। मतलब इसकी स्पीड में हमारे venturimeter से कोई ज़्यादा फर्क, हमने केवल कैलकुलेट करने के लिए डिफरेंस डाला, बाकी जितनी यहाँ से एंटर हुई थी उतनी ही यहाँ से एग्जिट हो जाएगी स्पीड। ठीक है फ्रेंड, तो ये हम ऐसे लगा लेते हैं, और यहाँ पे हमने मैनोमीटर लगाया उससे स्पीड। अब इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, ये तो हमारी मैनोमीटर से तो हम ये डिफरेंस है। अब इसका फॉर्मूला ये होता है कि आप ये समझिए, यू हमारी वेलोसिटी ऑफ venturimeter, तो हम यहाँ बी लिख देते हैं, ये हमारा होता है कॉफिशिएंट ऑफ venturimeter CV। अब यहाँ पे हमारा निकलता है डेल्टा टू जी और हमारा डेल्टा एच। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, जी हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स है तो 9.8 या 3.14, ये हमारी सिंपल आप वैल्यू यहाँ पे, सॉरी 9.8 जो हमारी वैल्यू आती है ग्रेविटेशनल फोर्स की, वो यहाँ पे हम पुट कर देंगे। फिर डेल्टा एच हमारा यहाँ पे जो मैनोमीटर में हमको साफ साफ दिख जाएगा वो यहाँ पे हम पुट कर देंगे, और सी भी हमारा कॉफिशिएंट ऑफ ये है, तो यहाँ पे हम जितना मतलब साइज रूप उसके अकॉर्डिंग हमारा कॉफिशिएंट निकल के आता है वो आपको मिल जाएगा, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। हम तीनों वैल्यू यहाँ पुट करेंगे और हमारा जो वेलोसिटी है वो ईजिली फाइंड आउट हो जाएगी। तो ये हमारा सिंपल है, इस तरह से हम इसको निकालते हैं फ्रेंड्स, इजी है। अब हम अपना यहाँ पे एक चीज़ और देख लेते हैं कि इसका यूजेस कहाँ है, हम इसको यूज कहाँ कर सकते हैं। ये फॉर्मूला है, मैंने आपको सारे नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप ले सकते हैं, वरना हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, Carewell Pharma, वहाँ आपको सारा कुछ मिल जाएगा। यूजेस क्या है इसके, ये हमारा मोस्टली तो वाटर को, वाटर की जो मेजर करने के काम आता है, और इससे हम गैसेस को भी मेजर कर सकते हैं। अब हम अपना दूसरा समझते हैं, हमारा दूसरा है pitot tube मीटर। ये भी हमारा सेम था जो हमने बात की थी, बर्नौली थ्योरम पे काम आता है, और इससे भी हम क्या करते हैं, स्पीड, वेलोसिटी या rate of flow of liquid या rate of flow of fluid को हम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे हमने वेलोसिटी हेड बोल रखा है। अब उसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, इस चीज़ को हम समझें तो ये हमारा सिर्फ एक पॉइंट पे वैल्यू को कैलकुलेट करता है। जैसे venturimeter क्या था, पूरी की पूरी हमारी ये वैल्यू यहाँ से आ रही है और यहाँ से हमारी क्या हो जाती है, निकल जाती हैं। लेकिन एक्चुअल में जो हमारा pitot tube मीटर है ये सिर्फ इस पूरे लिक्विड में कोई एक पॉइंट पे, जैसे हम मान लें ये एक पॉइंट ले लिया तो जो इतने एरिया में जो हमारा लिक्विड जाएगा इसकी सिर्फ रेट ऑफ वेलोसिटी को मतलब बताएगा। यानी कि एक पॉइंट से हम यहाँ पे अनुमान लगाते हैं कि कितनी इसकी rate of flow of velocity है या rate of flow of fluid है। ठीक है फ्रेंड, तो एक हमारा ये डिफरेंस है। वही हमारा बर्नौली थ्योरम पे ये काम आता है जो मैंने अभी बताया था कि जाएगा तो हमारा वो मतलब इंक्रीज हो जाएगी स्पीड और ये हमारा इंक्रीज। तो ये सब हमारा वही सेम है, फॉर्मूला भी यहाँ पे वही वाला सेम है, वही पुट करना है, डेल्टा एच हमको मिल जाएगा, बाकी कुछ नहीं करना। हम कंस्ट्रक्शन से इसकी समझ लेते हैं। तो जैसे ये हमारा है एक पाइप जिसमें हमारा क्या है, फ्लूइड जो है बह रहा है। ठीक है फ्रेंड, अब हमने क्या किया, एक 90 डिग्री के एंगल पे हमारा होता है पाइप, जो हमारा ये है pitot tube मीटर, एक जो हमारा होता है वो इसके पैरेलल है, लिक्विड फ्लो इस साइड जा रहा है, ये हमारा लिक्विड इस साइड फ्लो कर रहा है, और ये हमारा जो पाइप है ये भी हमारा इसी साइड है, ऐसा है, देखिए ये है, ठीक है। और एक हमारा होता है ये पैरेलल, मतलब लिक्विड फ्लो इस तरह में जा रहा है लेकिन हमारा ये पाइप इस तरह ऐसे अटैच है। तो एक हमारा परपेंडिकुलर है, एक हमारा पैरेलल है, और ये 90 डिग्री पे होता है यहाँ पे। अब क्या होगा, ये हमारा लिक्विड फ्लो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक मैनोमीटर और लगा देते हैं क्योंकि यहाँ पे भी थोड़ा बहुत प्रेशर हेड होगा जो हमारा वेंटूरी में हो रहा था सेम, तो उसके लिए हमने यहाँ मैनोमीटर लगा रखा है। अब क्या होगा, यहाँ से जब ये प्रेशर हमारा जो लिक्विड जा रहा है तो इस जगह पे हमारा ये पाइप है, ये हमारा कितना है, पतला है। अब देखिए इतना सारा लिक्विड को इतनी सारी जगह थी, लेकिन यहाँ पे क्या उसको एक पतला पॉइंट मिलेगा, तो यहाँ पे जो है इंक्रीज हो जाएगी उसकी वेलोसिटी। वही हिसाब है कि पतले पाइप से क्या होता है, हमारी रेट ऑफ वेलोसिटी क्या है, इंक्रीज हो जाएगी, या rate of flow of velocity जो हमारा फ्लूइड है वो। तो यहाँ पे इंक्रीज होने के बाद क्या होगा, यहाँ पे हमारा ये अंदर जाएगा। अब इसका आप सिंपल ये अनुमान वो देख दिखा देता हूँ, आप सिंपल ये समझिए कि जैसे ये हमारा है एक पाइप है, अब मैंने यहाँ पे ये 90 डिग्री पे एक ट्यूब लगा दी है, मैं आपको इजी करके दिखा देता हूँ, ठीक है फ्रेंड। ये मेरी चल रही है और ये हमारा है वही rotameter जो हमारा पाइटोट सॉरी पाइटोट मीटर है वो। अब यहाँ से हमारा लिक्विड फ्लो हो रहा है, ये जा रहा है। अब लिक्विड जितनी ज़्यादा स्पीड से इसमें एंटर होगा, देखिए जितनी ज़्यादा स्पीड से इसमें एंटर होगा उतना ही तो वो ऊपर तक जाएगा। ये तो अगर मान लीजिए बहुत ही स्लो स्लो बह रहा है तो हमारा लिक्विड यहाँ तक यहाँ तक आ पाएगा, लेकिन बहुत तेज बह रहा है तो हमारा लिक्विड क्या है इसमें और ऊपर तक जाएगा और ऊपर तक जाएगा। तो यहाँ पे क्या है वो डिफरेंस क्रिएट कर रहा है। और इस चीज़ को मेजर करने के लिए अब ये जितना ज़्यादा जाएगा ऊपर उतना ही ज़्यादा हमारा क्या होगा यहाँ पे rate of flow of liquid, यानी कि वेलोसिटी उतनी तेज होगी। सिंपल है फ्रेंड कि ये हमारा पानी जितनी तेज यहाँ पे बह रहा है तो अगर किसी पाइप यहाँ बीच में आ गया कोई भी तो उसमें उतनी ही तेज तो जाएगा जितनी तेज वो बह रहा है। अगर वो मान लीजिए स्लो स्लो बह रहा है तो यहीं पाइप के यहाँ तक रह जाएगा, यहाँ तक रह जाएगा, लेकिन अगर तेज बह रहा है मतलब उसकी वेलोसिटी तेज है तो वो इसमें और ऊपर तक जाएगा। तो यहाँ पे हमारा और ऊपर तक जाता है और इस चीज़ को हम कैलकुलेट करते हैं डेल्टा एच, और इसको कैलकुलेट करने के लिए हमने यहाँ पे लगा रखा है मैनोमीटर। जैसे यहाँ से हमारा लिक्विड जाएगा, ये हमारा ऊपर आएगा, ये हमारा यहाँ तक ऊपर आएगा। जितना ज़्यादा ऊपर आएगा उतना ये तेज होता है, और जितना ज़्यादा आएगा वो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे मैनोमीटर से। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा फॉर्मूला है, अगेन वेलोसिटी एक्चुअल वाला, सी भी वही हमारा pitot tube का जो हमारा कॉफिशियंट होगा वो, टू जी हमारा वही ग्रेविटेशनल फोर्स है, डेल्टा एच है वो हम मैनोमीटर से यहाँ कैलकुलेट करके यहाँ पे हम वैल्यू को पुट कर देंगे और हमारा जो वी एक्चुअल है वो हमारा निकल आएगा, कितना ज़्यादा निकलेगा। अब आपको ये भी पता लग गया होगा कि यहाँ जो rate of flow of velocity है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके स्पीड के, जितनी ज़्यादा तेज होगी उतना ही हमारा जो ऊपर आएगा, उतना ही ज़्यादा हमारा डेल्टा एच निकलेगा। ये हमारा सिंपल क्या था, हमारा pitot मीटर। अब हम तीसरा अपना समझते हैं rotameter के बारे में। अगर फ्रेंड्स आपको कोई भी डाउट या कुछ भी हो तो फ्रेंड्स आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं या हमारे whatsapp group में आप ज्वाइन हो सकते हैं, आपको सारा कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप डायरेक्टली मैसेज करके भी मुझसे आप कोई से भी डाउट क्वेश्चन पूछ सकते हैं या किसी के नोट्स चाहिए हो वो भी। तो rotameter क्या है, अब ये हमारा इन दोनों से थोड़ा डिफरेंस होता है।
क्यों होता है? क्योंकि हम इसको एक तो on the on the pipe, जैसे हम इसको इनसाइड द पाइप फिट कर रहे थे दोनों को, ये भी और ये भी, लेकिन जो हमारा rotameter है उसको हम ऑन द पाइप फिट करते हैं। कैसे करते हैं आप ये समझिए, ये हमारा क्या है, एक पाइप जा रहा है। अब हमको क्या करना है, rotameter जो होता है वो हमारा होता है वर्टिकली शेप का होता है। पहले आप प्रिंसिपल समझ लीजिए क्या कहता है इसमें कि एक तो इसको हम एरिया मीटर भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारा एक पर्टिकुलर एरिया पे हम फिट कर देते हैं, उसी से हम पूरा का पूरा जो हमारा है जो वेलोसिटी है उसको हम निकाल लेते हैं, इसीलिए इसको एरिया मीटर भी कहते हैं। और यहाँ पे जो हमारा प्रेशर है, जैसे इसमें हमारा प्रेशर डिफरेंस था मेन जिससे हम निकाल रहे थे डेल राइज, लेकिन यहाँ पे जो हमारा प्रेशर कांस्टेंट हेड जो प्रेशर डिफरेंस है वो हमारा लगभग कॉन्स्टेंट होता है, इसलिए यहाँ पे हम इसका कोई भी रोल नहीं लेते हैं। अब ये थोड़ा आपको फोकस ध्यान से सुनना है क्योंकि ये हमारे एग्जाम में मेन है, venturimeter और rotameter, ये बहुत ज़्यादा मेन है और एग्जाम में मोस्टली यही पूछे जाते हैं फ्रेंड। तो प्रिंसिपल इसका क्या कहता है कि ये पहले ये जानिए कि ये क्या होता है, वर्टिकल, टेपर्ड और ट्रांसपेरेंट ट्यूब होता है। वर्टिकल क्या है, लंबा है, जैसे ये है हमारा वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल, तो ये वर्टिकली होता है, मतलब एस शेप में होगा, इस शेप में होगा, डंडे के शेप में। दूसरा क्या है, टेपर्ड, मतलब वही अटैच होने वाला। तीसरा क्या है, ट्रांसपेरेंट। तो ट्रांसपेरेंट ये एक तरह से ग्लास का हो सकता है जिसमें हम आर पार देख सकें, मतलब इसके अंदर क्या क्या होगा वो हम देख सकें। और इस पूरे के पूरे के अंदर हमारा होता है यहाँ पे प्लमेट, आप देख ही लीजिए जिससे आपको ये ईजी लगेगा। तो आप ये समझिए यहाँ पे क्या है, हमारा पूरा का पूरा एक ये है rotameter, ठीक है, ये हमारा पूरा का पूरा ग्लास से बना, मतलब पारदर्शी, जिससे हम इसमें आर पर देख सकें। अंदर हमारी होती है ये प्लमेट बॉल। अब ये प्लमेट बॉल का काम क्या होता है, यही हमारा मेन है। तो प्लमेट बॉल का काम ये होता है कि जब हम नीचे से इस पर हवा मारें, अगर एग्जाम्पल समझिए, अगर हवा मारेंगे तो ये उड़ेगा ना। आप फ्रेंड्स एक एग्जाम्पल समझिए, शायद बचपन में सभी लोगों ने खेला होगा, तो एक बॉल आती थी इस तरह से, जैसे ये हमने तो बहुत खेला है, तो इस तरह से आती थी और यहाँ पे क्या था, हवा मारने वाला, ठीक है, ये था। तो यहाँ से हम क्या करते थे, अपने मुंह में इसको लेके इसमें हवा मारते थे, तो जो यहाँ पे बॉल होती थी ना वो क्या करती थी, उड़ती थी, ठीक है। और जितनी देर अगर हम और हवा मारते थे, जो हवा में क्या है, हवा में रह जाती थी। जितनी देर हम इसमें क्या करते थे, हवा मारते थे, ये हमारी क्या रह जाती थी, हवा में रह जाती थी ऊपर। तो यहाँ से क्या, हम यहाँ से एयर पास कर रहे थे, जो क्या कर रही थी, इसको ऊपर उड़ा रही थी। सेम है ना प्रिंसिपल। आप इसके ज़्यादा एक सिंपल एग्जाम्पल समझिए फ्रेंड्स, हर घर में टंकियां तो लगी होती हैं, पानी की टंकियां, अगर नहीं आग में हो तो छत पे जाके आप जरूर एक बार देखना। तो जब आप ढक्कन ऑन करेंगे तो आप देखेंगे जैसे ये हमारी पानी की पूरी टंकी है, तो यहाँ से हमारा पाइप लगा हुआ है और इस पाइप के साथ एक लगा होता है हमारा ऐसे गोल करके प्लास्टिक का बॉल टाइप। अब क्या होता है कि जब हमारी ये टंकी खाली होती है तो ये हमारा क्या होता है, नीचे होता है। जैसे जैसे हमारी पानी की टंकी भरती रहती है ये हमारा ऊपर उड़ता रहता है, उड़ता रहता है, और पानी जैसे ही भर जाता है ये हमारा पूरा ऊपर आ जाता है, हमारा ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो इसी शेप में होता है। तो इससे हमने क्या सीखा कि जो हमारा फ्लूइड है वो इसको क्या कर रहा है, जैसे जैसे भरता जा रहा है, नीचे आता जा रहा है, जिसको ऊपर लेता जा रहा है, राइज हो रहा है ये। तो वही प्रिंसिपल हमारा यहाँ सेम काम आता है कि ये हमारा पूरा का पूरा rotameter, इसके अंदर एक तरह से बॉल टाइप नहीं, ये हमारा प्लमेट टाइप होता है जो क्या करता है, ऊपर हाइड होता है, और ये हमारा पूरा ट्रांसपेरेंट होता है, उसके ऊपर हमारे स्केल और बने होते हैं। तो यहाँ पे हमें कुछ और की जरूरत नहीं होती, हम डायरेक्टली यहाँ पे जो स्केल है इसी में हम देख के पता लगा लेते हैं रेट ऑफ फ्लो को।
अब ये काम कैसे करता है, तो जैसे ये हमारा पाइप है पूरा का पूरा, और ये हमारे यहाँ पे थोड़ी सी हमने लगा के और यहाँ हमने फिट कर दिया इसको। हम यहाँ पे क्या फिट कर देंगे अपना rotameter, और ये हमने क्या कर दिया rotameter कर दिया, फिर rotameter, और ये हमारी क्या है बॉल। अब यहाँ से जैसे ही हमारा लिक्विड फ्लो करेगा फ्रेंड्स, सिंपल सी बात है, जैसे ही हमारा लिक्विड फ्लो करेगा तो वो जितना तेज होगा उतना अंदर इसमें जाएगा, ऑटोमेटिक यहाँ से एंटर करेगा। तो यहाँ से एंटर करेगा तो ये वाली बॉल है, ये जब लिक्विड इस पर भर जाएगा तो ये ऊपर को उड़ेगी। अगर ये धीरे हो जाएगा तो ये थोड़ी ऊपर से ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा तो ये थोड़े नीचे आ जाएगी। मतलब ये समझिए, इसको मैं बॉल के रूप में बना देता हूँ, आपको ईजी लगेगा। तो नीचे से जब ये लिक्विड जा रहा है तो ये ऊपर उठ रही है, यानी कि एक फोर्स नीचे लग रहा है हमारा फ्लूइड का, ठीक है फ्रेंड। और ऊपर से अगर ये लिक्विड थोड़ा सा कम हो जाता है तो ये हमारे नीचे आ जाती है, क्योंकि ऊपर से हमारा क्या लगता है ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ये हमारा कुछ अप होगा, राइज होगा, डाउन होगा, राइज होगा, डाउन होगा, राइज होगा, डाउन हो जाएगा। और फिर एक टाइम ऐसा आएगा जब हमारी ये है ना रेट ऑफ फ्लो जो हमारा है ये थोड़ा सा हमें कांस्टेंट लगेगा और ये हमारी ऊपर टिक जाएगी, जितना हमें ऊपर तक इसको मतलब रोकना है वहाँ तक रुक जाएगा। फिर हम उस टाइम पे इसके जो ऊपर की लेयर है ना ये वाली, यहाँ पे हम जो जहाँ पे स्केल हमारा बना उसमें हम देख लेंगे कितना है, और उस स्केल पे जितनी हमारी वैल्यू होगी वो हमारी क्या होगी, rate of flow of liquid. Simple है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस इसको फिट करना है वहाँ पे, और इसी तरह हमारी ये निकल आती है। अब ये हमारी जो ये प्लम्बेट है ये हमारा या तो लीड का बना होगा या एल्यूमिनियम का होगा या ग्लास का या प्लास्टिक का, किसी का भी हो सकता है। वर्किंग वही है, इसको हम फिट करेंगे। उसके बाद इसमें जैसे ही फ्लो ऑफ पानी किया जाएगा हमारे ये सराउंडेड होगा, ये हमारा पूरा पानी के जैसे ही भर जाएगा, ये या तो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, depending on rate of flow, जितना होगा उतने ज़्यादा। और फिर जितना ज़्यादा अगर ग्रेटर द फ्लो रेट अगर ज़्यादा है तो ये हमारा और ऊपर रहेगा, higher the plummet rise in the tube. तो यही हमारा सिंपल होता है। यहाँ प्रेशर ड्रॉप हमारा कांस्टेंट होता है, नियरली कांस्टेंट होता है, या हमको निग्लेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम फाइनली इसके ऊपर का लीनियर स्केल के द्वारा नाप लेते हैं कितना है, और जितना वो यहाँ पे होता है हम देख लेंगे, उतना ही हमारा क्या होता है रेट ऑफ फ्लो होता है। इजी है फ्रेंड, इसको मोस्टली केमिकल इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, यहाँ बल्क ड्रग वगैरह बनाए जाते हैं और एयर की कंट्रोल के लिए इसका यूज़ किया जाता है। मतलब कहीं भी जैसे ये हमारा पाइप एयर की सप्लाई पूरी लगी हुई है, कहीं पे पाइप हमारे बह रहे हैं, ये हमारा सिंपल कहीं पे भी थोड़ा सा जहाँ जॉइंट पहले से बने होते हैं वहाँ पे हमारा ये लगा देते हैं और ये हमारा खुद ही रीडिंग ऑटोमेटिक देता रहता है। और जब इसको ये बेचते हैं मतलब जब डीलर वगैरह, तो इसके साथ में वो कुछ कागज़ भी देते हैं जिससे आप इसलिए इसको देख भी सकते हैं कि कैसे क्या क्या करना है। और ये हमारा गैस और लिक्विड दोनों के लिए सूटेबल होता है। तो आई होप आप लोगों को ये तीनों की तीनों वीडियो तीनों के तीनों टॉपिक समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी फर्दर डाउट्स है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अब यूनिट फोर स्टार्ट करेंगे फिल्ट्रेशन में। तो तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.